गाइस आज के वीडियो चार बेस पंद्रह सौ के बारे में होने वाला है और इस वीडियो को बनाने का रिक्वेस्ट एक भाई ने किया है। जैसे आप लोग सवाल देख सकते हैं, भाई ने इस तरह सवाल किया है जो कि एक लाख बीस हज़ार के अंदर पंद्रह सौ स्पीकर के साथ चार बेस होना चाहिए और एम्पलीफायर भी होना चाहिए। इस तरह भाई ने कहा है, मतलब एक लाख बीस हज़ार के अंदर ही चार बेस कंप्लीट होना चाहिए। तो चले जिस तरह आप लोग सवाल करते हैं मैं उसी तरह हर रोज वीडियो बनाता हूं। अगर आप लोग चाहते हैं मेरे सवाल के ऊपर जल्दी से वीडियो बने तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए, उसके हिसाब से जरूर वीडियो आएगा और जल्दी वीडियो बनाने में पूरी कोशिश करता हूँ। और सेकंड चैनल में भी वीडियो आता है तो आप लोग जा सकते हैं सेकंड चैनल में, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए इस वीडियो तुरंत शुरू करते हैं। सबसे पहला चीज आपको बताता हूँ, देखिए चार बेस जो पंद्रह सौ भाई ने कहा, इसमें अगर आप लोग हाइज ब्रांड वाला एम्पलीफायर और स्पीकर यूज करेंगे तो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि कॉस्टली थोड़ा सा प्राइस आएगा और चार बेस के लिए मेरे हिसाब से पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो आप लोग अदर ब्रांड को यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको अच्छा सा ब्रांड आपको बताने वाला हूँ जो कि चार बेस आराम से यूज कर सकते हैं। अगर आप लोग हाई क्वालिटी वाला ब्रांड को भी यूज करना चाहते हैं तो थोड़ा सा आपको प्राइस ज़्यादा पड़ेगा, लेकिन वो भी आपको बता दूंगा कौन सा और किस टाइप का करना है और लेना है। तो चलिए एक एक करके जान लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करूंगा स्पीकर। जी हाँ, स्पीकर ही सबसे बड़ा चीज है और स्पीकर आप लोग कौन से ब्रांड का ले सकते हैं और कितना वोल्टेज का। हालांकि भाई ने कहा कि पंद्रह वोल्टेज का स्पीकर होना चाहिए, मतलब चार बेस होना चाहिए। सबसे पहले बात करूंगा स्पीकर आप लोग ले सकते हैं स्वेटन का अठारह पीटी पंद्रह सौ, ये स्पीकर ले सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा स्पीकर है और इसका रिस्पॉन्स भी अच्छा खासा आपको सुनने को मिलता है और बेस और वाइब्रेशन बहुत ही अच्छा निकलता है। तो आप लोग इस स्पीकर को ले सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा स्पीकर होता है। और इसका स्पेशन की बात करूंगा, देखिए ये स्पीकर आपका अठारह इंची में आता है और इसका वेटेज की बात करूंगा पंद्रह सौ ई एस पार में आता है। जी हाँ, आप लोग सही सुन रहे हैं, पंद्रह सौ ई एस पार में आता है, जो कि इसका आरएमएस पार थोड़ा सा कम आएगा, अप्रोक्स बारह सौ जी आता है और इसे बारह सौ जी मानिएगा और उसके हिसाब से एम्पलीफायर लगाएंगे। लेकिन आपको एम्पलीफायर भी बताऊंगा किस तरह आपको लगाना है और कौन सा। चलिए और भी इस परसेंट जान लेते हैं, जैसे कि इसका सेंसिटिविटी, तो सेंसिटिविटी आपका 98.5 डीबी आपको देखने मिल जाएगा। वॉइस की बात करूंगा, बहुत अच्छा इसमें वॉइस दिया है जो कि पाँच इंच वॉइस आपको देखने मिल जाएगा। और साथ ही स्पीकर की ग्रोस वेट की बात करूंगा, इसमें आपको 26.8 के जी वेट देखने को मिलेगा। तो बस स्पीकर का मैं छोटा छोटा इस पर आप सभी को बता दिया हूँ। चलिए आप जान लेते हैं स्पीकर की प्राइस कितना आपको पड़ने वाले आपके एरिया में। तो देखिए इसका प्राइस पहले थोड़ा सा कम था, लेकिन 2022 में थोड़ा इसका भी प्राइस बढ़ा दिया। तो कितना एक एक स्पीकर आपको मिलने वाला है, जो कि पंद्रह से सोलह हजार एक एक स्पीकर आपको मिलने वाला है। तो आप लोग चार पीस स्पीकर लेना है, जैसे भाई ने कहा कि चार पीस स्पीकर, तो चार पीस स्पीकर आपको लेना पड़ेगा। अप्रोक्स प्राइस देखा जाए तो आपको साठ हज़ार के अंदर आपका चार पीस स्पीकर हो जाएगा। इससे थोड़ा कमी में आ जाएगा मेरे हिसाब से, छप्पन से लेकर साठ हज़ार इन इन्हीं के बीच में आराम से चार स्पीकर आप सभी को मिल जाएगा। और साथ ही इसके लिए आपको कैबिनेट भी चाहिए, तो आप लोग कौन सा कैबिनेट लगा सकते हैं, मतलब किस टाइप का, डुअल या सिंगल। तो देखिए इसके लिए आप लोग सिंगल बेस लगाएं तो बेटर आपको साउंड क्वालिटी सुनने को मिल जाएगा, लेकिन आप लोग डुअल में लगाना चाहते तो वो भी बेस्ट होगा। लेकिन भाई ने कहा कि चार बेस होना चाहिए, मेरे हिसाब सिंगल ही कहा, लेकिन सिंगल बेस लेने से आपको थोड़ा सा प्राइस आपको कॉस्टली पड़ेगा। तो मैं आपको प्राइस को देखते हुए आप डुअल बेस ले सकते हैं, जैसे कि प्राइस आपको पड़ने वाला है बीस से लेकर बाईस हज़ार आपको पड़ने वाला है, जो कि एक प्यार। तो आप लोग एक प्यार ले लीजिए, जो कि एक एक डुअल बेस में अंदर आपका दो स्पीकर लगेगा इसी प्रकार। तो आप लोग दो मतलब दो दो करके चार स्पीकर डाल सकते हैं दोनों बेस के अंदर। और अगर सिंगल बेस लेना चाहेंगे तो इसमें आपको प्राइस ज़्यादा आएगा, क्योंकि इसमें आपको चार पीस बेस लेना पड़ेगा कैबिनेट। और अगर आपको प्राइस देखा जाए, जो कि एक प्यार करे आपको सोलह से अठारह हज़ार आपको प्यार मिल जाएगा, जो कि इस प्रकार का सिंगल बेस आप लोग ले सकते हैं। लेकिन इसमें आपको ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगा, जो कि भाई ने का एक लाख बीस हज़ार के अंदर ही होना चाहिए चार बेस और एम्पलीफायर। तो इसीलिए मैं आपको डुअल बेस की रिकमेंड कर रहा हूँ, तो आप लोग इस तरह डुअल बेस ले सकते हैं। और चले जान लेते हैं इन चारों बेस को कौन सा एम्पलीफायर में चलाएगा, जो कौन सा ब्रांड का। तो ब्रांड की बात करूंगा, आप लोग एनएक्स ऑडियो का एम टी सोलह को ले सकते हैं, जो कि पॉपुलर एम्पलीफायर है और काफी लोग इसे जानते होंगे। तो आप लोग इस एम्पलीफायर को ले सकते हैं। इसमें आपको थोड़ा सा कॉस्टली आपको पड़ेगा। अप्रोक्स प्राइस की बात करूंगा इस एम्पलीफायर का पचपन हज़ार से लेकर आपका साठ हज़ार के अंदर आपको मिल जाएगा। और मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, चलो आपको पहले बता देता हूँ। देखिए पचपन से जो साठ हज़ार आपको प्राइस बता रहा हूँ, ये सभी के एरिया का प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ, लगभग इतने अंदर आपका मिल जाएगा एम्पलीफायर। और आपके एरिया में जिस तरह प्राइस चल रहा है वो आपके इतने ही अंदर आपको मिलना चाहिए और मेरे हिसाब से मिल जाएगा। तो मैं आपको अप्रोक्स प्राइस बता रहा हूँ। चलिए इस एम्पलीफायर का स्पेशल आपको बता देता हूँ, जो कि एट ओम फोर में टू में कितना प्रोवाइड करता है आउटपुट। तो देखिए ये एम्पलीफायर आपका एट में प्रोवाइड करेगा, जो कि सत्ताईस वोल्टेज, फोर में आपका बाईस सौ पचास वोल्टेज और टू की बात करूंगा तीन हज़ार वोल्टेज प्रोवाइड करता है। और ये एम्पलीफायर आपका क्लास एच का एम्पलीफायर होता है। और डायमीटर की बात करूंगा वन थाउजेंड डायमीटर आपको देखने को मिलेगा। चले ये एम्पलीफायर आपका रहेगा और इस एम्पलीफायर के साथ आप लोग किस तरह चला सकते हो, वोल्टेज मैचिंग कर लेते हैं। देखिए आपका एक एक बेस बनता है, जो कि डुअल बेस आपका दो स्पीकर के साथ बन रहा है। तो ये आपका बारह वाला बारह सौ चौबीस वोल्टेज आर एम एस पार के हिसाब से बन रहा है और ये पार से आपका तीन हज़ार बनता है। लेकिन ये एक्चुअली आराम से चला लेगा ये एम्पलीफायर, जो कि एक एक चैनल पर एक एक डुअल बेस लगा दीजिएगा, इस प्रकार ये आराम से चला लेगा। और चले साथ में जान लेते हैं इन सब का प्राइस कितना बनेगा। जैसे भाई ने कहा एक लाख बीस हजार के अंदर होना चाहिए, तो देखिए इसमें आपको थोड़ा सा प्राइस ज्यादा आपको बनेगा। तो किस प्रकार का, तो देखिए चार स्पीकर आपका छप्पन हजार में मान लेता हूँ और एम्पलीफायर की प्राइस पचपन हजार और दो डुअल बेस कैबिनेट आपका बाईस हजार अप्रोक्स मान लेते हैं। और इन तीनों को मिलाकर अप्रोक्स प्राइस बन रहेगा, जो कि आपका एक लाख तैंतीस हजार। थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपको प्राइस लगेगा जो कि इन चारों बेस के लिए। और ये सेटअप आपका पावरफुल सेटअप बनेगा, मतलब चार बेस के लिए बहुत ही अच्छा सेटअप बनेगा। तो इसमें आपको एक्स्ट्रा आपका तेरह हजार पे करना पड़ेगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि एक लाख बीस हजार के अंदर ही होना चाहिए, तो उसके लिए आपको इस एम्पलीफायर को बदलकर आप लोग एस एल बी के एम्पलीफायर को लेना पड़ेगा, जो कि बी एल बारह इस एम्पलीफायर को लेना पड़ेगा। तभी आपका एक लाख बीस हजार पूरा मतलब पड़ेगा, मतलब इन सब का प्राइस जो कि एक लाख बीस हजार के अंदर ही आराम से आ जाएगा। और इस एम्पलीफायर में इन चारों बेस को आराम से चला लेगा, जो कि ये एम्पलीफायर आपका फोर में तेईस वोल्टेज प्रोवाइड करता है। तो इस एम्पलीफायर में आप लोग दो दो बेस पर चैनल आराम से चला सकते हैं, मतलब एक डुअल बेस को चला सकते हैं एक एक चैनल के लिए आराम से चलेगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। तो आप सभी को दोनों ही प्रकार बता दिया हूँ, जो कि इस तरह आपको प्राइस पड़ने वाला है। अगर आपको पीओडो का जी एस टी आर पंद्रह से स्पीकर के साथ लेना चाहता है तो इसके आपको प्राइस ज़्यादा पड़ेगा, करीब एक लाख पचास हज़ार के अंदर आपको पड़ेगा। तो इस पर आप लोग सेटअप बना सकते हैं, जिस तरह आपका प्राइस है वैसे आप लोग बना सकते हैं। हालांकि भाई ने कहा एक लाख बीस हज़ार के अंदर होना चाहिए, तो आप लोग एस एल बी एम्पलीफायर को ले सकते हैं, जो कि एक लाख बीस हज़ार में आपका ये चार बेस रेडी आ जाएगा। तो चले इस वीडियो में था वो वीडियो कैसा लगा कमेंट और लाइक करके जरूर बताइएगा।